DOCTOR doctor. देखिए जो हमको इशारों से बता रहा है कि
यानी कि इशारों के माध्यम से। हाँ हाँ।
और जो मैडम पढ़ा रही है वो खुद हेयरिंग पेड है, जिनका वो भी बोल नहीं पाती, सुन नहीं पाती, लेकिन वो मैडम भी यहाँ से स्टडी की।
अच्छा अच्छा अच्छा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि सामने जो मैम है ये भी बोल और सुन नहीं सकती है, लेकिन इसके बाद भी किस प्रकार से बच्चों को इशारे के माध्यम से ये पढ़ा रही है। हमारे साथ आप जिस बच्चे को देख रहे हैं, बच्चे बोल नहीं सकते हैं, कुछ कह नहीं सकते हैं क्योंकि ये बच्चे दिव्यांग हैं, लेकिन आप देख सकते हैं कि इन बच्चों को किस प्रकार से पढ़ाया जाता है। हम मैम से बात करेंगे कि इन बच्चों को किस प्रकार से पढ़ाती है। मैम ये बताइए, बच्चे जो है बोल नहीं सकते हैं, कुछ सुन नहीं सकते हैं।
सुन नहीं सकते हैं।
अच्छा, तो किस प्रकार से आप इन्हें पढ़ाती है?
इन लोगों को सांकेतिक भाषा से साइन लैंग्वेज में पढ़ाते हैं, इशारों के माध्यम से।
अच्छा, यानी कि इशारों के माध्यम से। अच्छा, जैसे अगर इनसे हम नाम पूछना चाहें, आपका नाम क्या हुआ?
अपना नाम बताओ, इशारे से बताएं। NAJISH Nazish, ANSARI Ansari, Nazish Ansari, अपना नाम बताया।
ये देख सकते हैं कि किस प्रकार से इशारों के माध्यम से अपना नाम बता रहे हैं। अच्छा मैम, और इन लोगों को क्या कुछ पढ़ाया जाता है?
इन लोग को हम फ्रूट्स नेम बताते हैं, फलों का नाम, वेजिटेबल्स नेम, सब्जियों का नाम बताते हैं, birds name, wild animals, domestic animals, colours सब पढ़ाते हैं।
जी हाँ हाँ। अच्छा मैम, बाकी बच्चों को जो पढ़ाया जाता है उनसे क्या कुछ अलग इन लोगों को बताने की कोशिश की जाती है?
नहीं, बस सबका पढ़ाई सेम है, बस उन लोग को सुनाई देता है, इन लोग को सुनाई नहीं देता है, और उनको इनको हम इशारों से ही पढ़ाते हैं।
पढ़ाई सेम है। हाँ, जैसे कि उन लोगों को जो है आप बोर्ड के माध्यम से पढ़ाते होंगे, लेकिन इन लोगों को इशारे के माध्यम से।
नहीं, इन लोग को भी बोर्ड से पढ़ाई होता है।
अच्छा, बोर्ड से भी। हाँ जी।
लेकिन वो जैसे बता रही थी ना मैडम, वहाँ पे बोर्ड में भी लिखा हुआ और फिर इशारा कर करके बता रही कि क्या है मतलब।
अच्छा, यानी कि हाँ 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 सर।
हाँ, लेकिन आप जनरली जो जनरल कोर्स होता है ना CBSE या झारखंड बोर्ड का, वही बोर्ड ये लोग भी फॉलो कर रहे हैं।
अच्छा
ये क्योंकि हेयरिंग इम्पेयर्ड बच्चे ये स्टडी कर पाते हैं, फिजिकल हैंडीकैप हेयरिंग इम्पेयर्ड बच्चे ये स्टडी कर पा रहे हैं बढ़िया से।
जी। अच्छा मैम, यानी कि यहाँ से पढ़ाकर नाम पता सब चीज़ जब आ जाता है उसके बाद में उसमें भेजा जाता है अगले सीनियर क्लास में।
ये जूनियर क्लास हो गया, वो सीनियर क्लास हो गया। हाँ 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 हाँ।
अच्छा, और वहाँ पे बताया जाता है। अच्छा हाँ हाँ हाँ
ये देखिए, यहाँ पे डॉक्टर का साइन है, डॉक्टर है, इसको पूछेंगे हम स्पेलिंग के साथ ये कौन है, इशारे से ही बता पाएगा बच्चा।
हाँ हाँ हाँ, पूछिएगा मैम।
DOCTOR doctor. देखिए जो हमको इशारों से बता रहा है कैसे हम लोग को डॉक्टर चेक करते हैं।
यानी कि इशारों के माध्यम से। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
तो ये सब भी हम our helpers भी पढ़ाते हैं बच्चों लोग को, मतलब सब चीज़ का जानकारी इन लोग को रहता है।
हाँ अच्छा। हाँ अच्छा मैम, ये बताइए कि पढ़ाने में तो बहुत मुश्किल होता होगा क्योंकि इशारा कर कर के बच्चों को पढ़ाते हैं।
नहीं, कोई मतलब तकलीफ कुछ नहीं है, बस हम लोग मुंह से बोलते हैं, नॉर्मल बच्चों को पढ़ाते हैं मुंह से बोलते हैं, बस इनको हाथ का इशारा होता है, तकलीफ।
हाँ। अच्छा अच्छा मैम, अगर सामने से कोई बच्चा जा रहा है तो उसे तो बुलाना मुश्किल होता होगा, जाके बोलना होता होगा ना वहाँ पे जाके।
हाँ हाँ हाँ, उनको सुनाई नहीं देता, इसलिए पास जाके टच करके फिर जाके बुलाना पड़ता है।
अच्छा हाँ। अच्छा, चलिए मैम से हम आगे भी जानते हैं। मैम, यहाँ पर सीनियर बच्चों को पढ़ाया जाता है।
अच्छा, जरा इनके बारे में आप बताएं कि कैसे इन्हें पढ़ाया जाता है।
ये जैसे क्लास 8, 9, 10 के हैं जिनको हम लोग तैयारी करवा रहे हैं, अभी बोर्ड भी देंगे ये बच्चे।
जी। हाँ।
और जो मैडम पढ़ा रही है वो खुद हेयरिंग पेड है, जिनका वो भी बोल नहीं पाती, सुन नहीं पाती, लेकिन वो मैडम भी यहाँ से स्टडी की और यहाँ पे डिप्लोमा कोर्स करके अभी आई है बनारस से, और यहाँ पे अभी स्पेशल एडुकेटर के रूप में और बच्चों को पढ़ा रही है।
अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ हाँ
तो आप देख रहे हैं उनका पढ़ाने का तरीका, ये देखिए बच्चे अपने आप में पढ़ रहे हैं स्टडी।
हाँ
जैसे हम लोग बोल के स्पेलिंग याद करते हैं ना, ये साइन लैंग्वेज में अपना वो करके सिंबल कर करके पढ़ रहे हैं, देखिए आप उस तरीका से।
हाँ। जैसा कि आप देख सकते हैं कि सामने जो मैम है ये भी बोल और सुन नहीं सकती है, लेकिन इसके बाद भी किस प्रकार से बच्चों को इशारे के माध्यम से ये पढ़ा रही है। और कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि तमाम जो बच्चे आपको दिख रहे हैं ये बच्चे बोल नहीं सकते हैं, सुन नहीं सकते हैं, क्योंकि ये दिव्यांग है। अच्छा मैम, ये बताइए बच्चों की लगभग एज कितनी होगी ये जो जितने भी जो बच्चे दिख रहे हैं?
ये जो बच्चे हैं आपको कोई 16 साल, 17 साल या 18 साल, 19 साल, इस तरीके से।
हाँ, यानी कि 40-50 साल तक रहता है क्या बच्चे इसमें?
हाँ हाँ, वो जो वोकेशनल ट्रेनिंग में अभी आपने सामने में शॉप में जो बैठा हुआ देखे वो 44 साल का है। तो जो वोकेशनल ट्रेनिंग में मेरे जो बच्चे हैं वो सब ओवर एज ही है, कोई 25 साल, कोई 30 साल, कोई 28 है, कोई 30 है, कोई 35 है, कोई 40 है, इस तरीके का है। तो वैसे बच्चों को भी, क्योंकि LLC member भी अभी लोकल लेवल मेंबर भी पहला कदम ही है, क्योंकि नेशनल ट्रस्ट में मैं रजिस्टर्ड हूँ, जिसके चेयरमैन DC sir हो गए लोकल लेवल पे, जो तो LLC member के होने के नाते भी हमारे स्कूल के चाहे वो बच्चे हो चाहे नहीं हो, अगर वो दिव्यांग हो और उनको कुछ करने का है वोकेशनल से, तो हम वोकेशनल से भी बच्चों को ले लेते हैं और लेने के बाद उनको फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग दे के उनको स्वरोज़गार भी फ्री ऑफ कॉस्ट ही करवा के दे रहे हैं।
हाँ जी। हाँ, अच्छा।
उनको बड़ी बड़ी दुकान की सेटअप पूरा वेल मेंटेन सेटअप करके उनके हाथ में चाबी दे देते कि अब आज से वही मालिक वही चलाए उस चीज़ को।
जैसा कि मैम ने कहा कि ये जो बच्चे हैं इन सभी को पढ़ाया जाता है और पढ़ाने के बाद जब तक रोजगार नहीं मिले तब तक बच्चे को नहीं छोड़ा जाता है। और यहाँ तक कि मैम के द्वारा दुकानें भी खोला जाता है और जो भी दिव्यांग बच्चे हैं यहाँ से पढ़ाई करने के बाद दुकान के माध्यम से रोजगार दिया जाता है, यानी कि फ्री में ही पढ़ाते हैं।
फ्री में ही पढ़ा रहे हैं, फ्री में ही उनका एजुकेशन, उनका वोकेशनल ट्रेनिंग सारा है।
हाँ हाँ, फ्री में। अच्छा।
लेकिन वैसे बच्चे जो सक्षम हैं, जिनके पेरेंट्स सक्षम हैं, हम ऐसे पेरेंट्स से लेते भी हैं और उन पेरेंट्स से रिक्वेस्ट भी करते हैं कि आप ज़रूर ऐसे बच्चों को प्रोत्साहन करने के लिए ही, भले एज ए डोनेशन ही सही, आप डोनेशन समझ के इन बच्चों को स्कूल में ज़रूर दीजिए।
हाँ,
तो ऐसे कुछ 5 से 10% बच्चे हैं जो हमारे एज ए डोनेशन दे पाते हैं, लेकिन 99% बच्चे हमारे वैसे ही हैं जो सब फ्री ऑफ कॉस्ट।
तो आप देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं इन बच्चों के लिए जो टीचर है भगवान के रूप में है, क्योंकि मैम का कहना है कि बच्चे को फ्री में भी पढ़ाते हैं, जो बच्चे जो है आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं।